आप सभी का स्वागत है हमारे यूट्यूब चैनल स्टडी जोन पर दोस्तों आज के इस वीडियो में हम बात करने वाले हैं ए ए आई ए टी सी रिजल्ट 2021 के बारे में जैसा कि दोस्तों आप सभी को यहां पर पता है कि ए ए ए टी सी की जो एक्जाम थी जो ऑनलाइन एक्जाम थी यहां पर पचीस से लेकर 27 मार्स तक कराई गई थी जिसमें की काफी सारे कैंडेट ने एक्जाम दिया था पर दोस्तों यहां रिजल्ट कराई हुए लगभग 2-5 महीने हो चुके हैं पर अभी तक जो है यहां पर ए आई टी सी की जो रिजल्ट है अभी तक डिकलेर नहीं की गई है यानि की दोस्तों अगर आप प्रिवियस एयर की भी अगर आप देखेंगे रिजल्ट की पर करिया तो लगभग एक्जाम होने के बाद एक महीना 15 दिन के अंदर यहां पर जो है यहां पर आपकी रिजल्ट है वो डिकलेर कर दी जाती है यानि की दोस्तों इस बार यानि की 2021 के अंदर यहां पर एयरपोर्ट ऑथरेटी आफ इंडिया जो है एटीसी की जो रिकुरेंट निकाली गी थी उसकी रिजल्ट में आखिर इतनी देरी क्यों हो रही है दोस्तों आज के इस विडियो में हम आपको पूरी information देने वाले हैं जैसा कि दोस्तों मैंने आपको एक हफ्ते पहले मैंने आपको जो है इसकी cut-up के बारे में जो analysis करकर आपको विडियो दिया था उसके अंदर काफी सारे candidates के comment 아 रहे थे कि सर यहाँ पर 2-3 महीने हो चुके हैं एक्जाम को यहाँ कराय हुए पर अभी तक जो है एरपोर्ट आथरिटी आफ इंडिया ने A.T.C की रिजल्ट को यहाँ पर डिकलेर नहीं किया गया है आखिर क्या वज़ा है डिकलेर ना करने का लेकर तो यहाँ पर दोस्तों आप जो भी एक्जाम देख लिए या मार्च में महीने मुआ है चाहे अप्रील के महीने मुआ है उन सभी की जो एक्जाम है वो अभी तक जो है रिजल्ट पुरी तरह से प्रॉपरली यहाँ पर जो है उसके बार में बताया नहीं गया है कि आखिर किस वज़ा के कारण आखिर यहाँ पर रिजल्ट की परिकरिया में देर हो रही है क्योंकि कैंडिट्स इंतजार कर रहे है क्योंकि ऐसा फर्स टाइम हो रहा है की result की परकिरिया में इतनी time लग रही है क्योंकि अगर आप recently previous year भी check करते हैं या AITC की जो result थी उसके लगबग एक महिने के अंदर exam होने के यानि की number में exam होई तो यहाँ पर जनवरी के अंदर जो है result जारी कर दिया था minimum time जो है लिया जादा था maximum time जो लिया था एक महिने के अंदर ही result जारी कर दिया था उससे जादा time लिया था पर यहाँ इस बार आपकी March के महिने में exam होई पर अभी तक result की परकिरिया में आखिर इतनी देरी क्यों हो रही है candidate को इतना इंतजार क्यों करना पड़ रहा है क्योंकि result आएगी फिर आपकी DV होगी फिर medical test होगी फिर आपकी interview होगी फिर उसके बाद जो है आपकी selection होगी तो यहाँ पर आखिर result में क्यों दोरी हो रही है तो इस वीडियो को मैं आपको संपून जानकारित देने वाला जिसके अंदर exam निधारित होने के बाद काफी सारे सहरों में lockdown की परिकरिया स्टार्ट होगी जिसके अंदर जो करमचारी थे वो संपून रूप से आ नहीं पा रहे थे यानि कि जो requirement board है यहाँ पर airport authority of India की उनकी भी करमचारियों में कमी हुई जिसके कारण result की परिकरिया प और यहाँ पर आप सभी को आपने exam दिया है जब तक result नहीं आएगी तब तक आगे की परिकरिया नहीं होगी तब तक आगे की डेट्स नहीं आएगी तब तक आपकी जो है आगे की पूरी परिकरिया हो भी नहीं सकती है क्योंकि result ही से पता चले या कि इसके अंदर कितने candidate जो है select हुए है इनकी डीवी होनी है इनकी interview होनी है तब वहाँ पर जाकर वो selected होंगे तो आखिर result में कब तक है और यहाँ पर जो है एयरपोर्ट जो है एयरपोर्ट ऑथरेटी आप इंडिया है वह एटी सी की result कब घुश्चना करेगी तो यहाँ पर दोस्तों जो पत्रीक परसेंट चांस है क्योंकि दोस्तों एक result को बनाने के लिए कम से कम यहाँ पर जो है result की परिकरिया को पूरा करने के लिए एक महीने तो प्रॉपरली समय चाहिए होता है लगभग यहाँ पर अगर आप देखे तो unlock की परिकरिया खुलने के कारण जो कारयाले हैं जो विवा करमचारियों को छुटी देकर अगले करमचारियों को बुलाया जा रहा है तो इसके कहीं न कहीं जो है result की परिकरिया में देरी हो रही है तो पर दोस्तों यहाँ पर बताया जा रहा है कि result की परिकरिया में देरी नहीं होगी क्योंकि जो result की प्रात्मिक्ता है requirement board की वो जल स जल पूरी करेगी तब कहीं न कहीं जाके आगी की प्रोसेस की पूरी की जाएगी तो इसलिए दोस्तों भरतियों को रोक कर सबसे पहले आपकी रिजल्ट की परकिरिया पे काम की जारी है कि कैंड़ेट्स को जल से जल जो है अपनी पढ़ नाम को यहां पर घोजित किया जाए क्योंकि काफी सारे कैंड़ेट्स इस चीज को आस लगा के बैटे हैं कि हमारी इस बर सेलेक्शन होगी और हमारी यहां पर जो है रिकुरेंट के अंदर यहां पर जॉब भी निर्धारित है इस चीज को लेकर काफी कैंड़ेट्स टेंसन में हैं जिसके कारण जो है रिकुर सुमय आपको एक मुणा का यहां पर पूरा लग जैयेगा अप यह को सकते हैं कि जून में नहीं तो जुलाई में आपको फ Sun के सधर आपको नहीं मिल सकता है जो भी अपडेट्या आती है हम आपको टाइम टू टाइम अपडेट कर देते हैं वीडियो पसंद आया तो लाइक करिएगा और कमेंट करकर जरूर बताइएगा कि आपको क्या लगता है कि जो एयरपोर्ट ऑफ इंडिया है वो आपकी रिजल्ट कब तक जारी कर देगी तो जो भी आपकी कमेंट ह वो कमेंट करके जुरूर बताइएगा उमीद करते हैं वीडियो पसंद आया तो लाइक करिएगा और अभी तक आपने हमारा यूटूब चैनल्स टड़ीज उनको सस्क्राइब नेगा सस्क्राइब कर लिएगा तो फिर मिलते हैं दोस्तों अगले वीडियो में टपक लुस तो जाहिंद तो जाहिंदू